Welcome to all six standard students. आज हम गुजराती के टेक्स्ट बुक के chapter number eight chapter number eight ટામેટાની દડી રમે દાદા દાદી, जो टाइटल दिया गया है ટામેટાની દડી રમે દાદા દાદી, उस में पहले एक काव्य है जिसका मैं अभी पठन करूंगी। એ કાવ્ય હું ગાવીને સંભળાવીશ બધાને અને પછી એના પછી જે ચેપ્ટર છે તેનો આપણે આજે અભ્યાસ કરીશું. તો ચાલો આપણે આ કાવ્ય વિશે જાણીએ. ટામેટાની દડી રમે દાદા દાદી. ઓકે, નાવ જાણે રમવાની ઋતુ બધા મારા ભેરુઓની, જાણે રમવાની ઋતુ બધા મારા ભેરુઓની, ધમાલ મસ્તી કરતા કરતા ખીલવાની ઋતુ હુતુતુતુ. હોય શિયાળો કે વેકેશન, વરસાદે પણ રમવું, બારે મહિના ચાલતી અમારી કેવી મજાની ઋતુ હુતુતુતુ. હાર નહીં કે જીત નહીં, બસ રમવા માટે રમવાનું, સૌને સૌની રમતો હોય ને કોઈ ન બાકી રહેતું હુતુતુતુ. પ્રસ્તુત કાવ્યમાં બતાવવામાં આવ્યું છે જાણે રમવાની ઋતુ, जैसे लगता है कि खेलने की ऋतु आई हो। બધા મારા ભેરુઓની, सारे मेरे जो फ्रेंड्स हैं, भेरू मतलब साथ में खेलने वाले दोस्त हैं, धमाल मस्ती करता करता, धमाल मस्ती मस्ती करते करते ખીલવાની ઋતુ और मस्ती करते करते इंजॉय करने की एक सीज़न है। હુતુતુતુ. હોય શિયાળો કે વેકેશન, शायद हाँ चाहे ठंडी हो या गर्मी का वैकेशन हो, વરસાદે પણ રમવું, बारिश का सीज़न हो फिर भी खेलना होता है। બારે મહિના ચાલતી, हमेशा बारह महीने चलने वाली हमारी કેવી મજાની ऋतु और हमारी कैसा इंजॉय करने का सीज़न होता है। હુતુતુતુ. हार नहीं के जीत नहीं, बस રમવા માટે રમવાનું, हारना नहीं और जीतना भी नहीं, केवल इंजॉय करने के लिए, खेलने के लिए ही खेलना है। સૌને સૌની રમતો હોય, सबको सबकी सबके खेल होते हैं, अलग अलग खेलने का तरीका होता है। ने कोई न बाकी रहतु और कोई नहीं बैठा रहता, सभी खेलते हैं। हुतु तुतु, यहाँ पर हुतु तुतु का मतलब है कि जब भी कबड्डी की गेम खेलते हैं तो जब एक टीम में से दूसरी टीम का कोई मेंबर उसे आउट करने के लिए जाता है तो अपने मुंह से आवाज़ निकालता है हुतु तुतु हुतु तुतु। तो इस तरह से इस काव्य के बारे में, खेल के बारे में यहाँ पर बताया गया है। તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો, આજે આ હવે ચેપ્ટર નંબર એટના બીજા ભાગનો અથવા ચેપ્ટર નંબર एट के दूसरे पार्ट मतलब मारदड़ी मास्टर, जिसका पेज नंबर 139 है, जिसका पेज नंबर 139 है, उसका अभ्यास करते हैं। और इसका टाइटल दिया गया है मारदड़ी मास्टर, जिसमें कुछ बच्चे हैं और वो अपने दादा दादी से वार्तालाप करते हैं, बातचीत करते हैं, तो उनके दादा दादी उनके ज़माने की बातें उनसे शेयर करते हैं। जैसे आप भी अपने दादा दादी ग्रैंड पेरेंट्स से बातें करते हो और वो भी अपने ज़माने की बातें बताते हैं। इस तरह से पलक रुद्र नाम के दो बच्चे जो हैं वो अपने दादा दादी से वार्तालाप करते हैं और अपने उनके ज़माने की बातें करते हैं। तो उनके दादा दादी उनके ज़माने की बातें उन्हें बताते हैं। तो चलो अब इसे पढ़ने का प्रयास करते हैं और उसे समझने की कोशिश करते हैं। पलक, આ મેચમાં તો આપણે જીતી જવાના। पलक बोल रही है कि इस मैच में तो हम जीत जाएंगे। तो रुद्र कह रहा है, હા, ગયા મહિને રમાયેલી મેચમાં પણ આપણે જ જીતેલા ને। तो रुद्र उसका भाई कह रहा है कि हाँ, पिछले महीने जो मैच खेली गई थी उसमें हम ही तो जीते थे ना। तब उसके दादा रुद्र और पलक के दादा कह रहे हैं, અલ્યા તમે બેઉ જણ વળી રમવા ક્યારે ગયેલા તે જીતી ગયેલા? तुम दोनों कब खेलने के लिए गए और जीत गए? पलक कह रही है कि એમ નહીં દાદા, આપણી ટીમ જીતી હતી। तो पलक कह रही है कि दादा ऐसा नहीं कि हम जीते, लेकिन हमारी टीम जो है वो जीती थी। दादा कह रहे हैं, આપણી ટીમ એટલે કે હું પણ ટીમમાં હતો। दादा ने कहा कि हमारी टीम मतलब कि मैं भी उस टीम में था क्या? रुद्र कह रहा है, અરે દાદા, ટીમમાં તમે ન હોતા અને અમે પણ ન હોતા, આ તો આપણા દેશની ટીમ જીતી હતી। तो रुद्र अपने दादा को बता रहा है कि अरे दादाजी, टीम में न तो आप थे और न ही हम थे, लेकिन टीम हमारे देश की टीम थी और वो जीती थी। दादा कह रहे हैं कि तो हमें कहो कि આપણા દેશની ટીમ। तो दादा ने कहा कि तो ऐसा बोलो कि हमारे देश की टीम, बाकी तो जे રમે એ જ જીતે કે હારે, लेकिन जो खेलता है वही जीतता है और हारता है। તમે તો ટીવી અને મોબાઈલમાં જ ગેમ જોયા કરો છો, એટલે તમારે વળી જીત શું કે હાર શું? दादाजी कह रहे हैं कि तुम लोग तो केवल टीवी और मोबाइल में ही गेम खेलते रहते हो, देखते रहते हो, तो तुम्हारे लिए क्या जीत और क्या हार। तो पलक कह रही है कि દાદા, અમે ક્રિકેટ કે ફૂટબોલ રમવા ક્યાં જઈએ? तो पलक अपने दादा से कह रही कि दादाजी, हम क्रिकेट या फुटबॉल खेलने के लिए कहाँ जाएं? तो दादाजी कह रहे हैं कि રમવું જ હોય એને માટે બીજી રમતો પણ હોય અને મેદાન પણ હોય જ। जो खेलना चाहता है उसके लिए दूसरे खेल भी होते हैं और मैदान भी होते हैं। तो रुद्र कह रहा है, આ સિવાય વળી કઈ રમતો? ये दो गेम के अलावा, रुद्र कह रहा है कि इन दो गेम के अलावा और कौन सी खेल होते हैं? दादाजी कह रहे हैं, પૂછ તારી દાદીને, એ શું રમતા હતા? दादा ने कहा कि पूछो तुम्हारी दादी से, वो क्या खेलती थी? तो दादी कह रही है, અમે તો ઘણી રમતો રમતા। दादी ने जवाब दिया कि हम लोग तो बहुत सारे गेम्स खेलते थे, बहुत सारे खेल खेलते थे, जैसे कि पकड़ दाव, मार दड़ी, गिल्ली डंडा, आमली पिपड़ी। तो दादी ने बहुत सारी गेम्स के नाम बताए, जिसमें पकड़ दाव था, मार दड़ी थी, गिल्ली डंडा था और आमली पिपड़ी थी।
रुद्र અને પલક એક સાથે, रुद्र और पलक दोनों भाई बहन एक साथ में बोले, हैं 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 તમે રમતા હતા? ओ हो हो, मतलब आश्चर्य से चकित होकर वो दोनों बोले कि आप भी खेलते थे? શેરીઓમાં જઈને, શેરીઓ का मतलब होता है गलियों में जाकर आप भी खेलते थे? દાદી, નહીતર શું તમારી જેમ ઘરકુકડી થઈને રહેતા હોઈશું? तो दादी ने जवाब दिया, नहीं तो क्या तुम्हारी तरह घर में एक कोने को पकड़ के बैठे रहते होंगे हम लोग। तो दादा ने कहा, બહુ મજા આવે છોકરાઓ, આપણી આ બધી દેશી રમતો રમવાની। तो दादा ने कहा कि बहुत इंजॉय करते थे हम लोग बच्चों, जब हम लोग ये अपनी देशी खेल को खेलते थे, घरेलू गेम्स को खेलते थे। पलक ने कहा, मुंह बनाते हुए पलक ने कहा, એવું જૂનું રમવામાં શી મજા આવે? वो कहने लगी कि ऐसे जूने खेल को खेलने में क्या मज़ा आती होगी, क्या एंजॉय होता होगा। दादी ने कहा, અલી રમ્યા વગર કેમ આવું કહે છે? अली मतलब अच्छा, ये खेल खेले बिना तुम ऐसा कैसे कह सकती हो? એકવાર રમે તો ખબર પડે ને કે મજા આવે છે કે નથી આવતી। एक बार उस गेम को खेलोगी तब तुम्हें पता चलेगा कि मज़ा एंजॉय होता है या नहीं। रुद्र, તો તો અમને પણ દેશી રમતો શીખવો ને। तब रुद्र ने कहा, तो दादी हमें भी वह देसी खेलों के बारे में बताओ, उसे सिखाओ। दादाजी ने कहा, ચોક્કસ, તમે એકવાર દેશી રમતો રમવા માંડો તો ચસ્કો લાગી જશે। निश्चित रूप से अगर तुम एक बार तुम लोग एक बार ये देसी खेल को खेलोगे तो तुम लोगों को भी उसका नशा चढ़ जाएगा, उसका उसका आदत उसकी आदत पड़ जाएगी। મારદડીની રમતમાં હું એક્કો હતો। मारदड़ी की मारदड़ी का जो खेल होता है, छुट्टम दाड़ी होती है जो जिसमें बॉल एक दूसरे को खींच कर मारते हैं, वो मारदड़ी की खेल में जो दादा जो थे उन्होंने कहा कि मैं इक्का था, अर्थात मुझे कोई हरा सकता नहीं था। મને કદી દડો વાગ્યો નથી और मुझे कभी भी वो बॉल लगा नहीं है। અને હું દડો મારું તો નિશાન ચૂક્યો નથી। और अगर मैंने किसी को वो गेंद मारी है तो वो निशान कभी खाली नहीं गया। તેથી તો મારું જ નામ જ પડ્યું હતું મારદડી માસ્ટર। और इसीलिए मेरा नाम पड़ गया था મારદડી માસ્ટર। દાદાએ પોતાની મૂછ પર હાથ ફેરવ્યો और ऐसा कहते हुए पलक और रुद्र के दादा ने अपनी मूछों पर हाथ घुमाया और कहा बड़े शान से कि मुझे मेरा नाम इसलिए मारदड़ी मास्टर था। दादी ने कहा, हैं એમ? દાદી ધીમું હસીને બોલ્યા। और दादी ने इशारा करते हुए कहा, अच्छा ऐसा है, और उन्होंने धीरे से हंसा। બંને બાળકો, दोनों बच्चे कहने लगे, ખરેખર? ખરેખર का मतलब मतलब सच में दादाजी आपका नाम मारदड़ी मास्टर था?
फिर दादाजी ने कहा એટલે સાવ એવું નહીં એકવાર એક બહાર ગામની છોકરી આપણા ગામમાં લગ્ન પ્રસંગે આવી। फिर दादाजी ने कहा कि ऐसा ऐसा एकदम नहीं है, एक बार एक बाहर से दूसरे गांव की एक लड़की हमारे गांव में शादी के एक प्रसंग में आई। એણે મારેલો દડો મને વાગેલો। उसने गेम खेलते समय मुझे वो गेंद मारी और वो गेंद मुझे लगी। એ જબરી તાકોડી હતી। और वो लड़की जो थी वह बड़ बहुत पक्की निशानेबाज थी। रुद्र તાકોડી એટલે તાકોડી એટલે तो रुद्र ने कहा कि ताकोड़ी का क्या मतलब है दादाजी? तो दादा ने कहा તાકોડી એટલે એવી વ્યક્તિ કે જેને તાકે તેને પાડી જ દે। ताकोड़ी का अर्थ होता है कि ऐसा इंसान जो किसी को देखे तो उसको गिरा ही दे गेम में, अगर गेम खेल रहे हैं तो। पलक ने कहा कि દાદાની મૂછ પર હાથ ફેરવીને। पलक ने कहा दादा की मूछ पे हाथ घुमाते हुए उसने कहा તો તો એ છોકરી માસ્ટર ગણાય તમે નહીં। तो उसने कहा पलक ने कि तब तो वो लड़की जो है वो मास्टर कही जानी चाहिए, आप नहीं। रुद्र ने कहा કોણ હતી એ છોકરી દાદુ? तो रुद्र ने सवाल किया अपने दादाजी से कि वो लड़की कौन थी दादाजी? માસ્ટરને પણ હરાવી જાય એવી તાકોડીને તો જોવી જ પડે ને। और जो मास्टर को भी हरा दे ऐसी ताकोड़ी लड़की को तो देखना ही पड़ेगा ना। दादाजी ने कहा આ બેઠી જોઈ લો। तो दादाजी ने कहा ये बैठी है देख लो। દાદા ખડખડાટ હસી પડ્યા। दादाजी जोर जोर से ऐसा कहकर हंसने लगे। પલક વાહ દાદી માસ્ટર તો તમે જ કેમ કે તમે માસ્ટરને પણ હરાવેલા। तो पलक ने कहा वाह दादी आप ही हो वो ताकोड़ी लड़की, मतलब आपने मास्टर को भी हरा दिया, मास्टर तो તમે જ છો, मतलब मास्टर तो आप ही हो जिसने मास्टर को भी हरा दिया। दादाजी ने कहा હાર્યા ન કહેવાય હવે। दादाजी ने कहा मैं हारा हुआ नहीं कहा जा सकता अभी, કેમ કે જેને દડો વાગે એ પણ મારનારનો સાથીદાર બની જાય। क्योंकि जिसे वो गेंद लगती है वो भी मारने वाला का साथीदार बन जाता है। પછી એ બે ભેગા થઈને બીજાને દડો મારે। और फिर वो दोनों एक टीम में आ जाते हैं और फिर वो किसी तीसरे को बॉल मारते हैं। એમ રમત આગળ ચાલે। और इस प्रकार से वो खेल जो है आगे बढ़ता है। पलक ने कहा દાદીની જીવનભરની સાથીદાર, દાદાની જીવનભરની સાથીદાર મારી વાલી દાદી। पलक ने कहा कि दादा के जीवन की पार्टनर, पूरे जीवन की पार्टनर अर्थात साथीदार मेरी प्यारी दादी हैं। रुद्र ने कहा જીવનભરની સાથીદાર એટલે? तो रुद्र ने सवाल किया कि जीवन भर का साथी मतलब क्या? દાદા દાદી અને પલક ત્રણે હસી પડ્યા। दादा दादी और पलक ये तीनों बहुत जोर से हंस पड़े। दादा ने कहा ओ डब्बू એ જ તમારી દાદી। कहा कि ओ मूर्ख डब्बू वही है तुम्हारी दादी जो मेरी जीवन भर की साथीदार है।
तो सभी विद्यार्थी से मैं उम्मीद करती हूँ कि सभी को ये चैप्टर समझ में आया होगा, मारदड़ी मास्टर। और मारदड़ी मास्टर में पुरानी गेम्स का, पुराने खेलों का वर्णन किया गया है कि आजकल के जो बच्चे हैं वो हमेशा टीवी, मोबाइल्स, गेम और उससे ही लगे रहते हैं। तो हमें कुछ फिज़िकल वर्क करने के लिए कुछ ऐसी गेम्स भी खेलनी चाहिए कि जो हम हमारे फैमिली मेम्बर्स के साथ खेल सकें और इंजॉय कर सकें। और इसीलिए हम अपने ग्रैंड पेरेंट्स से हमें मिलकर बातचीत करनी चाहिए, उनके ज़माने की बातों को जानना चाहिए, उनके समय के गेम्स को भी पहचानना चाहिए और उसे खेलने का प्रयास करना चाहिए। वही इस चैप्टर में बताया गया है। હું આશા કરું છું કે બધા વિદ્યાર્થીઓને આ પાઠ જે છે સમજમાં, સમજણમાં આવી ગયો હશે, એટલે બધાને હું કહીશ કે બધા આ પાઠને ધ્યાનથી જોજો અને તેને સમજવાનો પ્રયાસ કરશો. Okay, thank you my lovely students, thank you, thank you very much.